जय हिंद। इस वीडियो में Brightcom Group यानी कि बीसीजी कंपनी के बारे में बात करेंगे। बीसीजी पिछले साल के उन टॉप कंपनियों में शामिल है जिसने बेहद कम समय में निवेशकों को मालामाल कर दिया, लेकिन फिलहाल यह कंपनी चौतरफा मार झेल रही है। जी, बाजार का सेंटीमेंट जो बिगड़ा उसका मार तो यह कंपनी झेल ही रही है, साथ में सेबी ने इसको अपनी निगरानी में रखा हुआ है, इसकी मार भी झेल रही है। सेबी ने इसको अपनी जाँच की निगरानी में क्यों रखा हुआ है इसके बारे में बताऊंगा ही, साथ में यह भी बताऊंगा कि इसके share price की इतना डाउन जाने के और क्या क्या कारण है, तथा सबसे इंपॉर्टेंट बात, share price ऊपर कब उठेगा, जो लोग भी ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं उनको मुनाफा हो सके। बिना किसी देरी के डायरेक्ट आपको बोर्ड पर लेकर चलते हैं, सारी बातें हम लोग वहीं समझेंगे। शुरुआत करेंगे शुरू से। सबसे पहले समझिए कि जो बीसीजी कंपनी है, Brightcom Group कंपनी है, काम क्या करती है। देखिए, काम, काम करती है, digital marketing सर्विसेज प्रोवाइड करती है, उसके अलावा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी यह कंपनी बनाती है। इतना आप समझ गए। अब समझिए, मार्केट कैप है बारह हज़ार उनतीस करोड़ रुपया। एक ऐसा पेनी स्टॉक जिसने बहुत कम समय में बहुत अच्छा रिटर्न दिया और रिटर्न देने के साथ साथ कंपनी का वैल्यूएशन भी बढ़ता गया और आज मार्केट कैप बारह हज़ार उनतीस करोड़ का हो गया है। Share price देखेंगे एक सौ दो रुपये अस्सी पैसे आज के दिन का share price, और चूंकि लोअर सर्किट लगा हुआ है इसलिए share price अभी डाउन टर्न में, share price लगातार नीचे की तरफ जा रहा है। यहाँ समझेंगे हाई लगा चुका है दो सौ पाँच रुपये का, और ये जो दो सौ पाँच रुपये का हाई है, यह हाई लगाया था सोलह दिसंबर को पिछले साल। यहाँ समझिए एक जुलाई से, पिछले साल एक जुलाई से कंपनी का share price उठना शुरू हुआ और सोलह दिसंबर तक कंपनी का share price लगातार बढ़ते ही रहा। एक जुलाई को इसका प्राइस था सात रुपया और देखिए सात रुपया से बढ़कर आया दो सौ पाँच रुपया तक। करीब करीब इसने अपने पैसों को तीस गुना किया। कितना? तीस गुना सिर्फ छः माह में। एक ऐसा पेनी स्टॉक था, पिछले साल का काफ़ी चर्चित कंपनी रहा है यह, लेकिन फिलहाल देखेंगे तो एक सप्ताह का इसका रिटर्न निगेटिव में है। एक माह में भी कुछ कमा कर नहीं दिया, छः माह में भी कंपनी ने कुछ कुछ कमा कर नहीं दिया। हालांकि साल भर का रिटर्न अभी भी पॉजिटिव में है। यहाँ समझिए, कारण ये है कि सेबी अभी इसको एएसएम लिस्ट में डाला हुआ है। एएसएम लिस्ट में जब कोई कंपनी चली जाती है तो उसका प्राइस मूवमेंट काफ़ी धीरे से पाँच परसेंट के सर्किट से ऊपर नीचे आता जाता है। तो फिलहाल इसमें मूवमेंट होना कम हो गया है। अब ये समझिए कि एएसएम लिस्ट में डाला क्यों हुआ है। सेबी का कहना है कि इस कंपनी में मैनिपुलेशन हो रहा है, इसका जो बैलेंस शीट है उसमें मैनिपुलेट किया गया है। कारण ये है क्योंकि कंपनी का रिजर्व, प्रॉफिट, असेट्स, रेवेन्यू हर एक चीज़ बढ़ते जा रहा है, मतलब क्वार्टर टू क्वार्टर हर एक चीज़ इंक्रीज कर रहा है। और आप कर्जा लायबिलिटी देखेंगे तो यह कम हो रहा है, मतलब हर एक प्रकार से परिपूर्ण है यह कंपनी, इसमें कोई त्रुटि ही नहीं है। जबकि ऐसा नहीं होता, कोई भी कंपनी हो कितना भी शानदार, उसमें थोड़ी बहुत कमी होती है। हंड्रेड परसेंट कोई भी कंपनी परफेक्ट नहीं होता है, लेकिन यह एक ऐसा कंपनी है कि हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है। तो सेबी को लगता है कि इसमें कुछ मैनिपुलेशन हुआ है, इसलिए उसको जाँच में रखा हुआ है। आप देखेंगे इसका जो रेवेन्यू है लगातार बढ़ते जा रहा है, प्रॉफिट लगातार बढ़ते जा रहा है, असेट्स भी बढ़ते जा रहा है, रिजर्व जो कंपनी का होता है वो भी बढ़ते जा रहा है, कर्जा एकदम नहीं, एकदम कर्जा जीरो है, और लायबिलिटी यानी कि जो दूसरों की संपत्ति होती है वो भी देखेंगे तो धीरे धीरे कम होते जा रहा है। तो ये तो बात तो सही बात है कि आखिर इतना हंड्रेड परसेंट परफेक्ट कैसे है, थोड़ा सा जांच का यह विषय है। हालांकि मैं इस कंफर्म नहीं हूँ कि इसमें मैनिपुलेशन हुआ है कि नहीं, ये तो जांच अभी दिसंबर में नोटिस आया है, जांच हो रहा है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ देखते हैं कि इसका इसमें जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो है बत्तीस पॉइंट चार दो प्रतिशत। अगर इसमें मैनिपुलेशन हुआ रहता तो प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी घटाई होती, इनके पास मौका था।
लेकिन प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी नहीं घटाई है। और आप देखेंगे तो इसने मीडिया मिंट नाम की एक कंपनी को एक्वायर भी किया है। तो अगर प्रमोटर्स ने जानबूझ के उसमें मैनिपुलेशन किया होता कंपनी के बैलेंस शीट में तो प्रमोटर्स तो निकल गया होता और इतना बड़े बड़े काम नहीं करते। लेकिन जब प्रमोटर्स अभी तक इसमें ठहरे हुए हैं तो एक बात की मतलब गारंटी तो नहीं, लेकिन इससे स्पष्टता मिलती है कि नहीं कंपनी में मैनिपुलेशन नहीं हुआ है, ठीक ठाक है, कंपनी चल रही है। और रिजल्ट एक बार अभी सेबी की निगरानी में आने दीजिए, क्या नतीजा निकल कर आता है उसके बाद ही स्पष्ट हो पाएगा। इसमें एफ आई आई वालों को भी देखेंगे तो एक पॉइंट आठ सात प्रतिशत की हिस्सेदारी है और पब्लिक के पास जैसा कि आप जानते हैं हर एक मतलब मैक्सिमम पेनी स्टॉक में होता है कि इसमें पब्लिक हिस्सेदारी अधिक होती है, तो इसमें भी है। अब पेनी स्टॉक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये पेनी स्टॉक ही था, पेनी स्टॉक से उठकर ही बहुत कम समय में अभी यह स्मॉल कैप कंपनी के श्रेणी में आ रहा है। यहाँ समझेंगे कंपनी डिविडेंड भी देती है, हर एक साल यह कंपनी डिविडेंड देता है। पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में दिसंबर में डिविडेंड दिया था पाँच पैसा। देखिए कायदे से डिविडेंड देना चाहिए तो कुछ अच्छा खासा अमाउंट डिविडेंड देना चाहिए, नहीं तो नहीं देना चाहिए। सिर्फ नाम के लिए ये सब कंपनी डिविडेंड देती है, जबकि ऐसा नहीं, रिटर्न जब अच्छा दिया है कंपनी, कंपनी का प्रॉफिट और रेवेन्यू हर एक चीज़ इंक्रीज हो रहा है, तो पैसा में क्यों डिविडेंड, कम से कम एक रुपया तो डिविडेंड देना चाहिए था। डिविडेंड बहुत कम देती है, इससे अच्छा नहीं देती। देखिए अभी क्या हो सकता है कि आर एस आई आ गया है बीस के आसपास। आर एस आई सामान्यतः इतना डाउन नहीं आता है, लेकिन इस कंपनी का आर एस आई बीस के आसपास आ गया है क्योंकि अभी मार्केट भी डाउन चल रहा है, रूस यूक्रेन का तनाव है और सेबी ने इसको अपने जांच की निगरानी में रखा हुआ, इसलिए इसका आर एस आई ऊपर की तरफ नहीं उठ रहा है। लेकिन आर एस आई इससे नीचे नहीं जाएगा, आर एस आई अब बहुत नीचे आ गया है। उम्मीद है कि आर एस आई जल्द ऊपर जाएगा और आर एस आई एक बार ऊपर जाने लगेगा तो कंपनी का share price भी ऊपर जाने लगेगा। फिलहाल आपको अगर इसमें निवेश आपका है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट किए हैं तो डरना घबराना नहीं है, पैनिक सेलिंग नहीं करना है। कंपनी ठीक है, अगर फंडामेंटल सामने जो दिख रहा है, देखिए जो दिखता है वही बिकता है, तो बैलेंस शीट में इसका जो रिजल्ट दिख रहा है ठीक ठाक है, तो वाकई में ठीक ही होगा। इसलिए अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो बेशक बने रहिए, घबराने की कोई बात नहीं है। और मेरे से अगर जुड़ना चाहते हैं, मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।